स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, जैसा कि आप थंबनेल पर देख रहे हैं, वीडियो आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। कुछ यहाँ पर जानकारी आपको देने वाले हैं आज की वीडियो में। ये वीडियो मैंने क्यों बनाई है ये तो आपको वीडियो देखने के बाद ही समझ आएगा, तो वीडियो पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, समझिएगा। यहाँ पर हमने अपने एक व्यूअर का कमेंट उठाया है और उनके कमेंट के अनुसार ही मैं आपको यहाँ पर बहुत कुछ बताने वाली हूँ। तो वीडियो को देख लीजिएगा एंड तक, अच्छे से वॉच कर लीजिएगा, समझ लीजिएगा क्या कुछ हम बताने वाले आपको हैं। समूह से रिलेटेड एक अच्छी जानकारी है जो आप लोगों को जानना जरूरी है। तो आज की वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे पहली बार है सब्सक्राइब जरूर कर लें। और हमारा जो अन्य चैनल अदर हमारे हैं वो हैं Study KSF Tech और Study KSF Vlog. तो इन दोनों चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, जा करके क्लिक कीजिएगा और बाकी मेरे अदर चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Study KSF Tech channel पे हम आपको यूट्यूब से रिलेटेड जानकारी देते हैं, कैसे चैनल को बनाना है, कैसे यूट्यूब से पैसा कमाना है, इसके बारे में जानकारी देते हैं। तो study KSF Tech channel है और study KSF vlog channel जो हमारा, उस पर मैं व्लॉग वीडियो बनाती हूँ। चलिए आज की वीडियो में आपको बात कर लेते हैं, बता लेते हैं कि यहाँ पर जो हमारे व्यूअर हैं, जो Study KSF samuh से रिलेटेड जो व्यूअर हैं, तो यहाँ पर उनका जो कमेंट आया हुआ है वो ये है, आप स्क्रीन पर देख लीजिएगा। अब यहाँ पे जो है ये लिखा हुआ है धर्मराज करके, मतलब के है ये, और यहाँ पे लिखा है दीदी हमारे गांव में दस महिलाओं का समूह है और समूह में से तीन महिलाओं का निकाल दिया और अध्यक्ष और सचिव तो कलेक्टर से ज़्यादा पावर बढ़ाते हैं और समाज समूह से थो निकाल दिया, बट उनके बैंक में अकाउंट ओपन किए थे जो भी बंद नहीं करवाया और दस के नेम पर पैसे लेकर सात से ले रहे, तो हम अपना अकाउंट कैसे बंद करवाएं, प्लीज़ हेल्प मी। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि मान लीजिए इन, इनके कमेंट के हिसाब से मान लीजिए कि इनके समूह में दस दीदी थी और अध्यक्ष सचिव जो हैं वो मतलब कि तेज़ तर्रार हैं, जो भी हैं, समूह की महिलाओं को परेशान कर रही, जो भी कर रही। दस महिलाओं का समूह बना है। आप सभी जानते हैं कि जब भी समूह बनता है, समूह में हमारे जो कुछ डॉक्यूमेंट जमा होते हैं सभी दीदियों के जमा होते हैं, जैसे कि आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी, पर्सनल बैंक खाते की फ़ोटोकॉपी और फ़ोटो। लेकिन जब समूह बन जाता है तो जो समूह का खाता बैंक में खुलता है उसमें केवल तीन दीदी का जो है पासबुक से खुल, मतलब तीन दीदी का दस्तावेज से, तीन दीदी का हस्ताक्षर से खुलता है।
और वहाँ पर तीन दीदी जो अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष होती हैं उन्हीं की जिम्मेदारी होती है खाते का संचालन करने का, ठीक है। बाकी दीदी का खाते से मतलब नहीं होता है, केवल अपने समूह में खाते के पैसे का ब्यौरा जो है सभी लोग साझा करती हैं आपस में। लेकिन बैंक जाना, पैसे निकालना लाना है तो अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष की जिम्मेदारी आप सभी जानते हैं ना, यहाँ पे समझाने की बात है वो आप समझ लीजिए पूरा। ऐसे में अब इन दीदी का कहना है कि दस दीदी में से अध्यक्ष सचिव ने किन्हीं तीन दीदी को निकाल दिया होगा। अब निकालने के बाद बची इनके समूह में सात दीदी, और जब पैसा जो है खाते से निकाला होगा, जो भी सरकार का फंड आया हो, जो भी R F C I F आया हो, जब दस दीदी समूह में थी तब इन्होंने पैसा निकाल लिया था। अब दस में से तीन दीदी को निकाल दिया और जो पैसा बांटा गया है वो सात दीदी से लिया जा रहा है। ऐसा कुछ इन्होंने लिखा, जो लिखा वो मैंने पढ़ के आपको बता दिया। अब कमेंट के अकॉर्डिंग अगर हम आपको प्रश्न का उत्तर दें तो यही है कि जैसे अगर दस दीदी के नाम से पैसा निकला और दस दीदी ने पैसा उधार लिया है थोड़ा थोड़ा सभी दस दीदी ने, तो पैसे की वापसी भी दसों दीदी को ही अपने अपने पैसे की वापसी करनी है। अगर बाई चांस तीन दीदी को निकाल दिया गया है तो ये अध्यक्ष सचिव की गलती है, क्योंकि जब तक वो दीदी पैसा वापस नहीं करेगी समूह वो नहीं छोड़ सकती, आप उसे नहीं निकाल सकते। यदि वो अपनी मर्जी से भी निकलती है तो सबसे पहले उससे उसका उधार पैसा वापस लिया जाएगा, फिर समूह में प्रस्ताव पास किया जाएगा, कारण लिखा जाएगा, उसके बाद ही उन्हें निकाला जाएगा। यदि आप निकाल रही हैं समूह से तो उनका बचत का पैसा उनको दिया जाएगा और समूह से उनका नाम काट दिया जाएगा, फिर ब्लॉक पे जाकर भी पोर्टल से हटा दिया जाएगा, यानी कि बीएमएम से कहकर डिलीट करवाया जाएगा। लेकिन यदि आपके समूह में दस दीदी हैं, तीन दीदी को आप हटा रहे हैं तो उसकी जगह पर किन्हीं तीन दीदी को आपको जोड़ना भी पड़ेगा, क्योंकि दस से कम सदस्य समूह में नहीं हो सकते। तो कुल मिला के अगर दस दीदी ने पैसा उधार लिया है तो अगर उसमें से दो दो या तीन दीदी जो भी हट गई हैं या हटाई जा रही हैं तो पहले वो अपना पैसा जमा करेंगी। अगर किसी कारणवश पैसा नहीं जमा कर सकती हैं तो जब तक वो पैसा जमा ना कर दे तब तक समूह की सदस्य ही रहेंगी। ऐसे नहीं है कि उधार पैसा ले लिया और समूह से हट गई, बस टाटा बाय बाय, ऐसा नहीं होगा। और ना ही किसी भी दीदी का पैसा कोई दूसरी दीदी जमा करेगी, वो क्यों जमा करेगी, उसने नहीं लिया। तो दस दीदी का पैसा सात दीदी से नहीं लिया जा सकता है, सात दीदी का पैसा सात दीदी से लिया जा सकता है। यानी अगर तीन दीदी हटी हैं तो वो अपना पैसा जमा करेंगी, उनका लिया पैसा सात दीदी के ऊपर नहीं चढ़ेगा।
तो अपना अपना पैसा जमा करें और कोशिश करें कि समूह को अच्छे से चलाएं। और रिक्वेस्ट करूंगी समूह की जो भी अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष हैं, समूह को अपना परिवार मानकर चलाएं, किसी के साथ भेदभाव ना करें और सही तरीके से समूह को चलाएं, क्योंकि समूह सही तरीके से चलेगा, समूह में एकता रहेगी, तभी समूह आगे तक जाएगा और लाभ मिल पाएगा। तो आशा करते हैं कि आपको बात समझ में आ गई होगी। यदि आप हमारे इस उत्तर से संतुष्ट नहीं हैं, आपका प्रश्न कुछ और है, तो आप उसको फिर से कमेंट बॉक्स बॉक्स में अच्छे से लिख सकते हैं। मैं दोबारा से कोशिश करूंगी आपके प्रश्न का उत्तर दे सकूं। और यदि आप लोगों को और कुछ पूछना है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। साथ ही मैं लाइव भी आऊँगी, आप लोगों के कमेंट पढ़ूंगी और अधिक से अधिक कमेंट के उत्तर देने की कोशिश करूंगी। तो लाइव में जो है आया करूँ, आप लोग ज़रूर जुड़ा करें लाइव वीडियो में, वहाँ पर मैं आपके कमेंट पढ़ती हूँ, आपके कमेंट के उत्तर देती हूँ और काफ़ी जो है वहाँ पे लोग जुड़ते हैं। मैं कई बार लाइव गई हूँ, सभी लोग जुड़ा करें जब भी मैं लाइव आती हूँ, क्योंकि इससे आप ही लोग का फ़ायदा है, अधिक से अधिक प्रश्नों के उत्तर मैं दे पाती हूँ। और जाते जाते मैं आपसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगी कि मेरे Study KSF Channel को जिस तरह आप लोगों ने सभी ने प्यार दिया, सपोर्ट दिया, सहयोग दिया, तो छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे दो और चैनल हैं, Study KSF Tech, उसको भी सब्सक्राइब कीजिए, और Study KSF Vlog, उसको भी सब्सक्राइब कीजिए। इस समय हमारे इस चैनल पे नब्बे हज़ार के प्लस आप सभी लोग सब्सक्राइबर हैं, पूरा परिवार है आप सभी का जुड़ा हुआ, बहुत सहयोग आप सभी का। नब्बे हज़ार में से केवल मैं एक हज़ार लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप सभी लोग के लिए मैं इतनी मेहनत करती हूँ, जानकारी इकट्ठा करती हूँ, आप सभी को समूह से रिलेटेड जानकारी देती हूँ, तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ओनली एक एक हज़ार लोग Study KSF Tech channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, Study KSF Vlog channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो एक एक हज़ार सब्सक्राइबर दोनों चैनल पे पूरे करने हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में दोनों चैनल का लिंक मिल जाएगा। तीन दिन में जरूर से जरूर सब्सक्राइबर पूरे करें, अपना सहयोग करें, हम भी आपके साथ लगातार सहयोग बनाए रखेंगे। धन्यवाद।